हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। सऊदी अरब में जो लोग आना चाहते हैं, अभी तो बहुत सारे गाइडलाइन और बहुत सारे जो नियम है लागू कर दिए, इसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज है और कई लोग ऐसे हैं जो कभी तवक्कलना से, कभी जवाजात से, कभी कुछ से, यानी अलग अलग तरह से लोग सवाल पूछते हैं। उसका वजह भी है सवाल पूछने का, चूँकि लोग आना चाह रहे हैं और परेशान है तो जाहिर सी बात है सवाल पूछेगा ही और उनको जवाब देना पड़ेगा। तो उसी में एक बंदा है जो सऊदी अरब आना चाह रहा था, उसने तवक्कलना एप्लीकेशन से सवाल किया, क्या सर मैं सऊदी अरब आ सकता हूँ डायरेक्ट? तो उन्होंने कहा है कि तवक्कलना का कहना है कि अगर आप सऊदी अरब आते हैं तो इसमें अगर आपने सऊदी अरब में वैक्सीन नहीं लगाया है तो आपको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में रहना होगा। एक सूरत और बताया है कि अगर आपने कहीं भी वैक्सीन नहीं लगाया है तो भी आपको क्वारंटाइन में रहना होगा और आपको अनवैक्सीन अनवैक्सीनेटेड माना जाएगा। और अगर आप सिर्फ इंडिया में या पाकिस्तान में ही वैक्सीन लगाया है और अपना जो स्टेट जो आपका वैक्सीन सर्टिफिकेट है उसने अपलोड नहीं किया कुदुम प्लेटफार्म पे, तो भी आपको अनवैक्सीनेटेड ही माना जाएगा और आपको क्वारंटाइन में रहना होगा। उसके बाद में ही आप सऊदी अरब में दाखिल हो सकते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ आपको मैं बता दूँ, जो क्वारंटाइन का खर्च है वो आपको खुद ही उठाना होगा, इसलिए आप लोग पूरी तैयारी से आइएगा और ऐसा ना हो कि सऊदी अरब में आपको क्वारंटाइन रहना पड़े और पैसा फिर आपको ज़्यादा खर्चा करना पड़ जाएगा। दूसरी खबर है दोस्तों Nepal से। Nepal ने कहा है कि जो टूरिस्टर है वो आ सकते हैं Nepal में, उनको ऑन अराइवल वीज़ा मिल जाएगा और अगर वैक्सीन नहीं लगाया है तो उनको क्वारंटाइन में रहना होगा और जो आदमी वैक्सीन लगाया है वो आदमी क्वारंटाइन में नहीं रहना होगा उसको, ठीक है। लेकिन ये क्लियर नहीं है कि इंडिया से Nepal, Nepal से सऊदी लोग आ सकते हैं या नहीं, चूँकि सऊदी अरब ने जब ऐलान किया था, जिस वक्त कहा था कि वो कंट्री जो जो कंट्री में ज़्यादा पेंडेमिक है यानी कोरोना ज़्यादा है, वो कंट्री के लोग अगर सऊदी में आते हैं तो किसी तीसरे कंट्री होकर आना पड़ेगा, तो उसमें Nepal शामिल नहीं था, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश था, लेकिन Nepal शामिल नहीं था। अब ये क्लियर नहीं है, चूँकि ये चीज़ अभी तक क्लियर नहीं किया सऊदी ने कि Nepal होकर के भी आदमी आ सकता है या नहीं, क्योंकि Nepal में अभी तक के कोई ऐसा बात नहीं कहा गया है जिससे लोग Nepal होकर ट्रांजिट कर ले सऊदी। अगर आप लोग आना चाहते हैं, अगर आप लोगों को एजेंट बताता है कि Nepal होकर जाइए, तो मुझे लगता है कि आप उससे सही से पूछ लीजिएगा कि Nepal होके जा सकते हैं कि सऊदी या नहीं, क्योंकि Nepal होकर आना अभी मुझे लगता है रिस्की है। कतर, बहरीन ये सब ठीक है, दुबई, लेकिन Nepal होकर ना आए तो बेहतर है। ये अलग बात है कि इंडिया से करीब है Nepal, ख़र्चा कम होगा वहाँ पे, लेकिन फिर भी आप लोग थोड़ा सतर्क रहिएगा और एजेंट से बात करके सही से आइएगा, चूँकि इसका क्लियरिटी अभी तक नहीं है कि Nepal होकर लोग इंडिया वाले आ सकते हैं या नहीं, चूँकि Nepal को सऊदी अरब ने शामिल नहीं किया है। तो ये कुछ अपडेट था दोस्तों, और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.